Hey beautiful people, what's up guys, welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और आप लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि आज से मैं आप लोगों के लिए स्टार्ट करने वाला हूं female supervisor exam के लिए MCQ series with explanation. जी हाँ, और ये MCQ series free of cost होने वाली है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। वेल, आप सभी लोग जानते हैं फीमेल सुपरवाइजर के लिए हम लोगों ने पेड कोर्स स्टार्ट करा है जिसमें बहुत सारे बच्चों ने बहुत प्यार दिया। मैं दिल से आप लोगों का thank you बोलना चाहता हूँ जो, जो भी बच्चे हमारे पेड कोर्स में हैं। और वहाँ तो सिस्टम चल रहा है और हमारे कुछ टाइम मैंने वहाँ पे सेट किया है कि मैं दो ढाई महीने में पूरा सिलेबस खत्म करवाने के बाद हम पूरी फुल फ्लेज उनको फिर से रिवीजन करवाएंगे, क्योंकि उस पेड कोर्स में फीमेल सुपरवाइजर के पेड कोर्स में मैंने हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी का जो वादा किया है, ठीक है, वो मैं ज़रूर उसको निभाऊंगा और मेरी पूरी टीम प्लस मैं खुद उस पर दिन रात हम लोग काम कर रहे हैं। इवन एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी है उन बच्चों के लिए जिन्होंने हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करा है, वो अभी रिवील नहीं करूंगा, बाद में करूंगा। लेकिन लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो यूट्यूब पे काफ़ी लंबे टाइम से मेरे साथ हैं, मेरे करंट अफेयर्स, मेरे बाकी लेक्चर्स को जिन्होंने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, उन सब लोगों के लिए, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं फ्री में MCQ series start करने वाला हूं, जिसमें जितने भी टॉपिक्स रहेंगे मैं सारे टॉपिक की सीरीज जो है MCQ series, हालांकि मैं पूरे MCQs नहीं करवाऊंगा, लेकिन आप लोगों को इतनी वैल्यू जरूर फ्री में दूंगा कि आप लोगों को बाकी जितने भी यूट्यूब पे लोग आपको पढ़ा रहे हैं उनसे एक अलग लेवल आपको देखने को मिलेगा। देखो, आज पहला लेक्चर है, मैं भी थोड़ा सा लेंथी होगा क्योंकि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि बेसिकली चीजें कभी भी सही गलत नहीं होती, हाँ रिलेवेंट और इररिलेवेंट होती हैं। अगर आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, कहीं किसी भी टीचर से आप सोशियोलॉजी या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, टीचर कभी सही, सॉरी टीचर कभी गलत नहीं होता। हाँ, अगर वो एक्सपीरियंस्ड है तो वो आपको डायरेक्ट चीजें वही करवाएगा जो एग्जाम में आती हैं। अगर वो नया है तो वो आपको सारा करवाएगा, क्योंकि उसको भी डर होगा कि हो सकता है मैं ये चीज ना करवाऊं तो ये आ जाए एग्जाम में। लेकिन जो एक्सपीरियंस टीचर होता है ना, वो आपको मेन मेन चीजें करवाता है कि बस यही कर लो, यहीं पे आएगा। क्योंकि जो टीचर एक्सपीरियंस टीचर होता है ना, उसको एक स्ट्रेटेजी का पता होता है कि एग्जाम में बच्चा तभी चीजें सॉल्व कर पाएगा जब उसका कोर कंसेप्ट क्लियर है। अदरवाइज मैक्सिमम चीजें कर तो सकते हो बट याद रखना इंपॉसिबल है। क्लियर है? तो जितने भी बच्चे जो हमारे पेड कोर्स में हैं, आप सब बहुत बढ़िया अच्छे तरीके से कर रहे हो, आप लोगों का कंटिन्यू है, आप लोग हमारे पेड कोर्स में कंटिन्यू रखोगे। लेकिन जिन बच्चों ने, जो बच्चे मेरे साथ यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं, क्योंकि यूट्यूब जो है उसी से हमारी पहचान है। यूट्यूब पे जो हमें लोग देख रहे हैं उन्हीं से हमारी पहचान है। और आप लोगों के लिए मैं पर्सनली सेपरेट एक्स्ट्रा टाइम निकालूंगा। हालांकि मेरे पास बहुत कम टाइम है, लेकिन फिर भी मैं डेली शाम को आप सबके लिए एक्स्ट्रा टाइम निकालूंगा, सो that कि मैं आप लोगों के साथ, जो बच्चे यूट्यूब पे मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे सभी टीचर्स की वीडियोस को देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, उन सब के लिए मेरी तरफ से एक ये एक फ्री ऑफ कॉस्ट सीरीज जो है वो आप लोगों के लिए रहेगी। और यकीन मानो इसमें इतनी वैल्यू आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा मैं कि आप लोगों को पता लगे कि किस तरह से करना है। ठीक है, तो आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। आ, हमारा आज लेक्चर वन रहने वाला है एमसीक्यू सीरीज का, और टॉपिक जो है दैट इज सोसाइटी. ठीक है, सोसाइटी के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज एमसीक्यू सीरीज जो हम स्टार्ट करेंगे आज, और जिसमें मैं आप लोगों को एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करूंगा। और इसके साथ इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे आपको बतानी है वो ये कि मैं जो भी आप लोगों के साथ एमसीक्यू शेयर करूंगा वो सारी की सारी एमसीक्यूज की फ्री पीडीएफ मैं आप मैं आप लोगों के लिए हमारा जो ऐप है जिसका नाम है JKSSB online tutorial app, मैं इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड भी करता जाऊंगा। आप यहां से पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो। ठीक है, यहां से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हो। और प्लस मैं जो भी पीडीएफ आपको दूंगा उसी पीडीएफ की मैं कोशिश करूंगा कि बीच-बीच में आप लोगों को mock test, free mock test जो है वो भी इस पीडीएफ में, मतलब सॉरी हमारी JKSSB online tutorial app के ऊपर प्रोवाइड करते रहेंगे। तो जितने भी बच्चे जो ज्वाइन नहीं है वो हमारी ऐप इंस्टॉल करके आप लोग जा सकते हैं, ऐप के ऊपर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, मॉक टेस्ट दे सकते हैं। और एक चीज मैं और बता दूं, अगर हो सके, देखो जिंदगी में सिर्फ ऊपर वाले को छोड़ के, ठीक है, ऊपर वाले को छोड़ के हर किसी को प्रॉब्लम है पैसे को लेके, ठीक है, लेकिन अब ये आपके ऊपर है कि आप उसको अरेंज कैसे करो। एक होती है प्रॉब्लम, एक होता है प्रॉब्लम का सोल्यूशन। अगर आपके पास प्रॉब्लम है तो try to find out the solution कि किस तरह से हम लोग अरेंज करें और ज्वाइन करें। बाकी हमारी तरफ से कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर। आई थिंक आज का जो शुरुआत थी, फर्स्ट लेक्चर था तो थोड़ा लेंथी हो गया, अदरवाइज नेक्स्ट हम ऐसा नहीं करेंगे। ओके, तो आज हम लोग lecture series one, topic lecture one and topic society start करेंगे हम। ठीक है, तो पहला जो क्वेश्चन है आज के हमारे एमसीक्यू सीरीज का, टॉपिक सोसाइटी का, दैट इज कि society is best define as. देखो मैं जिस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा डिट्टो इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लैंग्वेज चेंज हो सकती है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन इसी तरह के एग्जाम में आएंगे। ठीक है, तो अब जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में पूछा गया है कि बताइए सोसाइटी जो है वो मतलब उसकी डेफिनेशन इन शॉर्ट आपसे पूछी गई है। ठीक है, तो पहला जो ऑप्शन है that is a group of people living in the same geographical area, ठीक है। मतलब कहने का कि सोसाइटी की ऊपर क्वेश्चन पूछा व्हाट इज डिफाइन सोसाइटी, ठीक है, बेस्ट डेफिनेशन बताओ सोसाइटी की क्या है। तो नीचे जो पहला ऑप्शन है उसमें बोला है कि a group of people living in the same geographical area, मतलब एक ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है, जो सेम एरिया में रहते हैं, ठीक है, सेम ज्योग्राफिकल एरिया में रहते हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन तो ये है। तो अब हमें लगा कि हाँ भाई हमने पढ़ा है कि सेम ज्योग्राफिकल एरिया होता है सोसाइटी का। मैं जो भी चीज़ें आपको करवा रहा हूँ ना, ये सारी ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ऑलरेडी पेड कोर्स में करवा चुका हूँ। तो जितने भी पेड वाले बच्चे हैं ना वो ना देखें, क्यों? क्योंकि वो जो मैं करवा रहा हूँ वो आप लोग सिर्फ अपने काम पे फोकस रखना, सिर्फ जो मैं पेड में करवा रहा हूँ पेड वाले सिर्फ पेड वाला करना, जो बच्चे हमारे पेड कोर्स में नहीं है उनके लिए सीरियस है, ठीक है, बस आप लोगों के प्यार की वजह से है, क्लियर है। तो पहला ऑप्शन हो गया, ठीक है। दूसरा जो ऑप्शन है, दूसरे ऑप्शन में है a group of people with shared cultural norms and values, ठीक है, मतलब एक ऐसा ग्रुप जो कल्चरल नॉर्म्स और वैल्यूज को शेयर करता है, ठीक है, क्लियर। तीसरा में लिखा है a collection of individual with similar interest, मतलब ग्रुप ऑफ पीपल या कलेक्शन ऑफ पीपल एक ही बात होती है जिनका सेम इंटरेस्ट है। और चौथे में आता है एन ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन भी ग्रुप ऑफ पीपल को बोलते हैं, याद रखना, ठीक है। Organisation with hierarchical structure, hierarchical होता है मतलब सीढ़ियां होती है ना, वन टू थ्री फोर, उसको बोलते हैं हायरार्की। तो हायरार्किकल स्ट्रक्चर, तो कहने का मतलब ये, अगर मैं थर्ड लास्ट वाले ऑप्शन की देखूं तो ये ऑप्शन नहीं है, ठीक है। यहां सोसाइटी की बात की जा रही है, ओके। तो सोसाइटी में ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन जो होता है ना, ये आप लोग एसोसिएशन की जब बात हो रही है वहां ऑर्गेनाइजेशन वर्ड हम यूज कर सकते हैं, सोसाइटी पॉइंट ऑफ व्यू में नहीं कर सकते, क्योंकि सोसाइटी जो है वो बहुत बड़ा कंसेप्ट है, ठीक है। उसके बाद अगर हम ऊपर थर्ड वाला देखें तो ये भी नहीं है, क्यों? क्योंकि यहां पे बात करी गई है सिमिलर इंटरेस्ट की, तो सिमिलर इंटरेस्ट जो है वो नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि सिमिलर इंटरेस्ट सिर्फ एसोसिएशन में होता है, सो that कि वो एक आ, मतलब जिन लोगों का सिमिलर इंटरेस्ट है वो लोग ज्वाइन होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सपोज करो नेचर को लेके बहुत सारे लोगों को प्यार है, तो वो क्या करेंगे, नेचर को लेके एक रिस्पेक्ट या इंटरेस्ट है तो वो सारे लोग इकट्ठा होके क्या करते हैं, नेचर की प्रोटेक्शन के लिए काम करते हैं। सो that's why उसको एसोसिएशन बोलते हैं, लेकिन वो सोसाइटी में नहीं आता। ये सारी चीजें मैंने डिफ्रेंशिएट करी है भाई, ठीक है। उसके बाद उससे जो ऊपर वाला है इसका, इसमें लिखा है a group of people who shared culture norms and values, ये इसका आंसर है, ठीक है, ये इसका आंसर है। अब कैसे है मैं बताता हूं, लेकिन आपके माइंड में ये भी आएगा कि ऑप्शन ऊपर वाला भी तो हो सकता है सर, क्योंकि ऊपर में सेम ज्योग्राफिकल एरिया लिखा है, नो डाउट। कभी कभी जम्मू का बंदा अगर कभी हिमाचल जाता है बर्फ देखने, तो वहां पे अगर दस बारह बीस दिन रहता है तो वहां ग्रुप ऑफ पीपल तो वहां पे भी होगा, लोकेशन तो वहां पे भी सेम है। क्या हम बोल सकते हैं कि वहां पे सोसाइटी है? क्या हम बोल सकते हैं उसको सोसाइटी है? नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते बताता हूं, सुनो। अब ये जो सेकंड वाला है ये ऑप्शन क्यों है, सुनो ये क्यों ऑप्शन है।
पहली चीज आपको आंसर पता लग गया, इसका जो आंसर है that is group of people who with, uh, shared cultural norms and values. सुनो आप कैसे, ये इसका आंसर कैसे है, सुनो। लिखा है कि सोसाइटी क्या होता है, ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल जो आपस में एक कॉमन कल्चर को शेयर करते हैं, नॉर्म्स को शेयर करते हैं, वैल्यूज को शेयर करते हैं या सोशल इंटरेक्शन को शेयर करते हैं। याद रखना, ठीक है, जहां पे इंटरेक्शन नहीं है लोगों के बीच में, यहां पे जिस जगह पे इंटरेक्शन नहीं है लोगों के बीच में, वहां सोसाइटी बनती नहीं है। सोसाइटी का पहला जो नियम है that is social interaction. Okay, बाकी चीजें बाद में आती हैं, बाकी चीजें बाद में आती है। प्राइमरी जो चीज है वो होता है सोशल इंटरेक्शन, और सोशल इंटरेक्शन तभी होता है जब एक दूसरे के साथ लोग अपने कल्चरल नॉर्म्स, वैल्यूज या आ, मतलब बातचीत या बिहेवियर जो है वो शेयर करते हैं। समझ आई? कहने का मतलब ये कि अगर मैं जिस भी जगह पे रहता हूं, अगर उस जगह के बाकी लोगों के साथ मेरा हाय हेलो नहीं है तो वो सोसाइटी कभी कहलाएगी नहीं। पहली चीज जो सोसाइटी का जो मेन फंडामेंटल फीचर है that is interaction, ठीक है। जब इंटरेक्शन होता है, अब ऑब्वियसली बात है इंटरेक्शन जब हो रहा है तो जिस जगह पे वो रह रहे हैं वहां का जो भी कल्चर होगा, नॉर्म्स, नॉर्म्स होता है बिहेवियर, ठीक है, एक जो रूल्स एंड रेगुलेशन लगा लो जो सोसाइटी डिसाइड करती है और जिस बेसिस पे आप लोग बिहेव करते हो उसको नॉर्म्स बोलते हैं, ठीक है। और वैल्यूज क्या होती है? वैल्यूज होती है इंपॉर्टेंस, ठीक है। तो जब ये सारी चीजें सोसाइटी, मतलब जब ये सारी चीजें एक इंसान फॉलो करता है, उसको यूज करता है, सोसाइटी में इंटरेक्ट करता है एक दूसरे के साथ, उसी को बोलते हैं सोसाइटी। समझ आई? अगर कभी पे सिर्फ ज्योग्राफी लिखा होगा, डजेंट मीन कि वो सोसाइटी है जब तक उनके बीच में इंटरेक्शन ना हो। पहला क्वेश्चन समझ आया? चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is not a characteristic of society. बताइए कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो सोसाइटी का करेक्टरिस्टिक्स नहीं है। सबसे पहले हमने देखा क्या है, सोशल इंटरेक्शन। ऑब्वियसली जब तक सोशल इंटरेक्शन नहीं होगा तो सोसाइटी नहीं होगी, तो इसका मतलब ये तो फीचर है, ठीक है। हम बात कर रहे हैं जो फीचर नहीं है, जो कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। अब उसके बाद हायरार्किकल स्ट्रक्चर, हायरार्किकल स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो भाई सोसाइटी अगर है तो ऑब्वियसली उसमें कुछ आ, कुछ लोग हायर होंगे, कुछ लोअर होंगे, कुछ मिड में होंगे, ठीक है, क्लियर है ना। क्योंकि सोसाइटी में हम लोगों ने कास्ट सिस्टम पढ़ा, क्लास सिस्टम पढ़ा, अब दोनों में हायरार्कियां होती हैं, ठीक है। कास्ट में जो था वो कास्ट बेस्ड हायरार्की थी, क्लास में जो था वो क्लास बेस्ड, मतलब higher class lower class based भी थी, लेकिन थी हायरार्की स्ट्रक्चर था, तो ये भी कैरेक्टरिस्टिक है सोसाइटी का। उसके बाद इकोनॉमिक सिस्टम, जाहिर सी बात है, अब जो इकोनॉमिक सिस्टम है पूरे का पूरा क्लास सिस्टम के अंदर आता है, तो जाहिर सी बात है ये भी आपके कास्ट, ये भी आपके सोसाइटी का फीचर है। लेकिन अब कौन सी चीज रहेगी जो फीचर नहीं है, that is cultural diversity. हालांकि कल्चरल डाइवर्सिटी जो है, कल्चरल डाइवर्सिटी जो है that is not a feature of society, ये इसका आंसर। अब आप बोलोगे सर वो कैसे, अब एक सोसाइटी में तो बहुत सारे कल्चर्स हैं, ठीक है, अब बहुत सारे लोग डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के हैं तो डाइवर्सिटी तो होगी, ये भी तो हो सकता है। अब इसका आंसर मैं बताता हूँ। इसका बेसिकली क्या है, देखो कल्चरल डाइवर्सिटी जो है that is not a feature of society, not a characteristic of society. क्यों नहीं है सुनो, क्योंकि कल्चरल डाइवर्सिटी जो है वो क्या है, refers to the presence of different cultures within the society, ठीक है। While society can have only cultural diversity, it is not defining characteristics of. कहने का मतलब ये कि कल्चरल डाइवर्सिटी जो है नो डाउट वो किसको बोलते हैं, जो सोसाइटी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कल्चर जो प्रेजेंस होते हैं, विद इन सोसाइटी जो प्रेजेंस होते हैं बोलते हैं उसको, ठीक है। लेकिन लेकिन सोसाइटी का कल्चरल डाइवर्सिटी के साथ, मतलब कल्चर सोसाइटी का कल्चरल डाइवर्सिटी का मतलब कल्चरल डाइवर्सिटी जो है वो सोसाइटी का एक डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है अपने आप में, ठीक है, क्लियर है। यहां हम बात किसकी कर रहे थे, कैरेक्टरिस्टिक्स की कर रहे थे, जो होली सोली सोसाइटी, जो होली सोली क्या है, पहलू है सोसाइटी का। कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स का मतलब होता है एस्पेक्ट्स, मतलब पहलू, ठीक है। तो कल्चरल डाइवर्सिटी का आंसर क्यों है, cultural diversity is not a characteristic, क्यों नहीं है कैरेक्टरिस्टिक, क्योंकि कल्चरल डाइवर्सिटी किसको रेफर करते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट कल्चर प्रेजेंस है हमारी सोसाइटी के अंदर उसको कल्चरल डाइवर्सिटी बोलते हैं, नो नो डाउट, ठीक है। लेकिन लेकिन सोसाइटी का कल्चरल डाइवर्सिटी अपने आप में कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, याद रखना इसको, ठीक है, क्लियर है। चलो अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए the concept of socialization refers to. Socialization proper एक टॉपिक है आपके सिलेबस में जो हमने सेकंड टू टॉपिक यूनिट टू में है आपका, ठीक है, और हम लोग मतलब इसको कर चुके हैं, एटलीस्ट कर चुके नहीं मतलब खत्म कर चुके हैं किस्म का, कल वो अपलोड हो जाएगा उसका लेक्चर। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि ये जो सोशलाइजेशन है, ये जो कंसेप्ट है सोशलाइजेशन का, किस चीज को बोला जाता है। तो सोशलाइजेशन के बारे में मैं आपको सिर्फ इतना बोलूंगा कि सोशलाइजेशन बेसिकली बोलते हैं लर्निंग प्रोसेस को। किसको बोलते हैं, लर्निंग प्रोसेस को। अब लर्निंग प्रोसेस क्या होता है सुनो, जैसे एक बच्चा पैदा होता है, ठीक है, अब वो जो पैदा हुआ वो क्या है, वो बायोलॉजिकल बीइंग है, मतलब एक जीव, एक जीवित इंसान है। बायो का मतलब, बायो किस चीज की स्टडी है, जिसके अंदर जानदार चीजों की स्टडी जो होती है तो उसको बोलता है बायोलॉजी। तो बायोलॉजिकल बीइंग मतलब एक जीवित इंसान है, आ, मतलब जिसके अंदर जान है वैसा एक विंग है, लेकिन लेकिन वो बायोलॉजिकल बीइंग जो है ना, वो सोशल बीइंग जो बनता है वो सोशलाइजेशन की वजह से ही बनता है। कैसे, मतलब कहने का, जब एक बच्चा किसी फैमिली में पैदा होता है फिर उसके बाद फैमिली जो है उसको सिखाती है, उसको बड़ा करती है, उसको चीजों को सिखाती है, ठीक है। वो जो लर्निंग प्रोसेस होता है ना एक बच्चे का सीखने का, चाहे लैंग्वेज हो गया, उसके बाद अपने कल्चर्स को लेके चीजें हो गई, उसके बाद सोसाइटी के नॉर्म्स वगैरह हो गए, उसके बाद स्किल्स हो गई, इंफॉर्मेशन हो गई, ये जो इंसान बचपन से लेकर पैदा होने के बाद से लेकर पूरी लाइफ लॉन्ग जो चीजें सीखता है ना, वो जो लर्निंग प्रोसेस है ना, उसको बोलते हैं सोशलाइजेशन, ठीक है।
और एक्चुअल में सोशलाइजेशन हम लोग इस तरह से बोल सकते हैं कि एक बायोलॉजिकल बीइंग जब एक ह्यूमन बीइंग में कन्वर्ट होता है, वो किस प्रोसेस के थ्रू होता है? वो सोशलाइजेशन के थ्रू होता है। और सोशलाइजेशन किसको बोलते हैं? Socialisation means a learning process, जो एक बच्चा जब पैदा होता है तब से लेकर जब वो जवानी बुढ़ापे तक जो चीजें वो सीखता है सोसाइटी में रहने के लिए, उन सभी चीजों को बोलते हैं, उस, उस लर्निंग प्रोसेस को बोलते हैं सोशलाइजेशन। समझ आया? वही आप लोगों को सोशलाइजेशन का कंसेप्ट जो है यहाँ पूछा गया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। मेरा कहने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि मैं आपको क्वेश्चंस करवा रहा हूँ कि हाँ इसका ऑप्शन ये है ये है, वैसा नहीं होता, मजा नहीं आता, ठीक है ना। जब तक आपको कोई वैल्यू ना मिलेगी तो फायदा क्या पढ़ने का। तो अब इसका जो आंसर है that is, पहला ऑप्शन देखते हैं कि process of learning about different culture. No, culture की सिर्फ कल्चर नहीं, ठीक है। The process of acquiring social skill and behaviour, ये इसका आंसर हो सकता है, लेकिन अभी बाकी भी ऑप्शन देखेंगे। नेक्स्ट है process of adapting to new environment, मतलब एक नया एनवायरनमेंट को अडॉप्ट करने का जो प्रोसेस है। नेक्स्ट लिखा है the process of achieving personal goal, मतलब अपने पर्सनल गोल को अचीव करने का प्रोसेस, ऐसा नहीं है। इसमें क्या है, the process of acquiring social skills and behaviour, ठीक है। चलिए इसका जो आंसर है दैट इज बी, ओके। मतलब हम लोग सोसाइटी में जो चीजें सीखते हैं, अब यहाँ पे तो इन्होंने सपोज सिर्फ लिख दिया ना सोशल स्किल सीखना, बेसिकली एक लर्निंग प्रोसेस है जिसमें एक बच्चा सारी चीजें सीखता है, मतलब बोलना सीखता है, अपने कल्चर के बारे में सीखता है, उसके बाद जैसे वो बड़ा होता है स्कूल जाता है, फिर स्किल्स के बारे में सीखता है, एजुकेशन के बारे में, इंफॉर्मेशन के बारे में, मतलब सोसाइटी में जितनी भी चीजें जो सीखता है, स्किल जो सीखता है, और फिर उसके अकॉर्डिंगली जब वो सोसाइटी में बिहेव करता है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज बिहेवियर, ठीक है। बिहेवियर जब वो बिहेव करता है, अब बिहेव क्या होता है, मतलब जो सोसाइटी में जब बच्चा पैदा होता है तो वो जो नॉर्म्स सीखता है ना, सोशल नॉर्म्स जो हमने पढ़े थे, आप लोगों अगर आप हमारे पेड बैच में होंगे तो मैंने बहुत अच्छे से समझाया था सोशल वैल्यूज, नॉर्म्स, ठीक है, उसके बाद फोकवे, मोर्स, इन सब के बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है। नॉर्म्स बेसिकली होते हैं आ, ऐसे रूल्स, ऐसे आ, मतलब ऐसे रूल्स जो बेसिकली सोसाइटी आपको सिखाती है, और जब आप उन रूल्स के उन आ, उन रूल्स के अकॉर्डिंगली जब आप सोसाइटी में बिहेव करते हो सो that कि सोसाइटी में स्टेबिलिटी बने रहे, उसको बोलते हैं सोशल नॉर्म्स, ठीक है। तो समझ आ गई। अब इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है the process of acquiring social skill and behaviour, ठीक है। तो वही लिखा है कि सोशलाइजेशन किसको बोलते हैं, एक ऐसे प्रोसेस को बोलते हैं जिसके थ्रू इंडिविजुअल जो है वो क्या करता है, knowledge, skill, value, attitude, behaviour जो है उसको एक्वायर करता है, मतलब सीखता है जो इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है क्या करने के लिए, फंक्शन करने के लिए as a member of society, ठीक है। तो मैंने बताया था ना आप लोगों को कि एक बायोलॉजिकल बीइंग से जब ह्यूमन बीइंग में एक इंसान कन्वर्ट होता है तो वो जो चीजें सीखता है बायोलॉजिकल बीइंग से ह्यूमन बीइंग में कन्वर्ट होने के लिए, उस लर्निंग प्रोसेस को बोलते हैं सोशलाइजेशन। वही चीज बोली गई है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which theoretical perspective focus on the macro level analysis of society, ठीक है, क्लियर है।
मैक्रो मतलब होता है ओवरऑल, ठीक है। मैक्रो का क्या मतलब होता है? मैक्रो मतलब ओवरऑल की बात हो रही है, लार्ज स्केल पे बात हो रही है। तो पूछा गया है कि कौन सा ऐसी थ्योरी है, क्या कौन सी ऐसी थ्योरी है जो सोसाइटी के ओवरऑल एनालिसिस पे फोकस करती है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है that is functionalism. क्या आंसर है? फंक्शनलिज्म। अब फंक्शनलिज्म जो है वो एक थ्योरी है, ठीक है, सोसाइटी थ्योरी है, जिसका जो क्या कहती है, जो बोलती है कि सोसाइटी क्या है, एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है जिसमें सारे के सारे पार्ट्स जो हैं वो क्या है, इंटरकनेक्टेड हैं, ठीक है। जब वो इंटरकनेक्टेड पार्ट जो एक साथ काम करते हैं, वो एक साथ जब काम करते हैं, उसी एक साथ काम करने से क्या होता है, सोसाइटी में ऑर्डर और स्टेबिलिटी जो है वो बनी रहती है। क्लियर है? एक साथ काम क्या करते हैं अभी आप पूछोगे। देखो हमारे सोसाइटी में जितने भी, हमारी सोसाइटी के अंदर क्या-क्या चीजें हैं, आप लोगों को सोशल इंस्टीट्यूशन मैंने पढ़ाया था। सोशल इंस्टीट्यूशन में आप लोगों को मैंने प्राइमरी इंस्टीट्यूशन की अगर हम बात करें तो फैमिली के बारे में पढ़ाया, मैरिज के बारे में पढ़ाया था। उसके बाद एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में आप लोगों का ये स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी आ जाती है। फिर मैंने आपको इकोनॉमिक यूनिवर्सिटी, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन के बारे में बताया था जिसके अंदर आपका ये प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशंस वगैरह आ जाता है। फिर मैंने हेल्थ इंस्टीट्यूशन के बारे में पढ़ाया था जिसमें आप लोगों के हॉस्पिटल्स वगैरह आते हैं। फिर मैंने आप लोगों को आ, ये आ, क्या बोलते हैं इसको, प्रिंट इंस्टीट्यूशन के बारे में बताया था, न्यूज़ वगैरह जिसके अंदर आती है, ठीक है। वहीं पे हेल्थ हॉस्पिटल्स वगैरह के अंदर जो भी चीज़ें आती हैं, हेल्थ इंस्टीट्यूशन के अंदर आती है। तो वो सारे के सारे इंस्टीट्यूशन जो हैं सोसाइटी के, ये क्या है, ये सारे इंटरकनेक्टेड हैं भाई। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन जो मैंने आपको बताया जिसके अंदर आपके लॉज वगैरह, पुलिस वगैरह, जुडिशरी वगैरह सारी आती हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, ये सोसाइटी के पार्ट्स हैं। वही लिखा है कि सोसाइटी क्या है, एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है जिसमें जिस जितने भी सारे इंस्टीट्यूशन है वो सारे एक दूसरे के साथ क्या है, इंटर रिलेटेड है, इंटरकनेक्टेड है। और जब ये इंटरकनेक्टेड पार्ट काम करते हैं उसी से सोसाइटी में मेंटेनेंस, सोसाइटी में स्टेबिलिटी और सोसाइटी में ऑर्डर जो है वो बना रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या वही चीज लिखिए, it emphasize the function and contribution of different social institution in society. समझ आई? ये मैंने प्रॉपर लेवल पे बच्चों को थ्योरी करवाई है और मेरा मेन मकसद होता है बच्चे को समझ आना, मेरा मेन मकसद है बच्चे को समझ आना, ठीक है। तो ये सारी चीजें अगर मैं ऐसे थॉरोली आपको पढ़ा रहा हूँ ना, ये मैंने आज से कम से कम एक महीना पहले पढ़ाई थी, स्टिल मैं आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ because I know everything is clear in my mind, so that's why I can explain each and everything. मैंने कोई मतलब ऐसा मत समझना कि मैं ऑलरेडी पूरा होमवर्क करके आया हूँ, ये मैंने जस्ट खोला है, I am just explaining you the things. तो समझ लो कि अगर इस तरह की चीजें जब मैंने अब थ्योरी में पढ़ाई होंगी तो वो किस लेवल पे होंगी, ठीक है। चलो अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में पूछा है कंफ्लिक्ट थ्योरी के बारे में जो कार्ल मार्क्स द्वारा डेवलप की गई है। कंफ्लिक्ट थ्योरी किस पे बेस्ड होती है, ठीक है। कंफ्लिक्ट थ्योरी, कंफ्लिक्ट का मतलब होता है क्या? कंफ्लिक्ट का मतलब होता है, ऐसे कंफ्लिक्ट बोलते हैं लड़ाई झगड़े को, ठीक है। अब लड़ाई झगड़े से आपको पता लग गया होगा कि इस पर्टिकुलर कंफ्लिक्ट थ्योरी में कार्ल मार्क्स ने किस चीज पर फोकस किया है। तो कार्ल मार्क्स ने बेसिकली फोकस करा है कि बेसिकली वो जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब हुआ उस टाइम पे जो वो वर्किंग क्लास और इंडस्ट्रियल क्लास जब स्टार्ट हुई, कैपिटलिस्ट क्लास और वर्किंग क्लास जब स्टार्ट हुई, और उन लोगों के बीच में जो कंफ्लिक्ट था, बेसिकली कंफ्लिक्ट थ्योरी में उन दो क्लासेस के कंफ्लिक्ट को एक्सप्लेन करा है कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। तो वही है न, इसमें ऑप्शंस आपको दिए हैं, the positive function of social institution, ये तो ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं the role and symbol of social interaction in society, ये भी इसका आंसर नहीं है। ओके, नेक्स्ट जो है that is competition and struggle for resources and power, ये इसका आंसर है, ठीक है, ये इसका आंसर है। आप सुनो कैसे इसका आंसर है। मैंने आपको क्या बोला कि कंफ्लिक्ट थ्योरी में वर्किंग क्लास और कैपिटल क्लास, मतलब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से दो क्लासेस का मर्ज हुआ, ठीक है। मैंने आपको सोसाइटी के टाइप्स पढ़ाई थी और उस टाइप्स में मैंने आपको बताया था एग्री, एग्रीकल्चर सोसाइटी, एग्रेरियन सोसाइटी, उसके बाद मैंने आपको बताया था इंडस्ट्रियल सोसाइटी, मतलब pre industrial, industrial and post industrial society के बारे में पढ़ाया था। अब इंडस्ट्रियल सोसाइटी में क्या हुआ कि जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ 18वीं शताब्दी में, एटीन सेंचुरी में जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, तो उस पे, उस टाइम पे क्या हुआ कि दो क्लासेस की मर्ज हुई। उससे पहले की अगर हम बात करें तो कास्ट सिस्टम चलता था इंडिया में, कास्ट सिस्टम बहुत पीक लेवल पे था। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से क्या हुआ, क्लास सिस्टम स्टार्ट हुआ। अब पहली जो क्लास थी वो थी कैपिटलिस्ट क्लास, और कैपिटलिस्ट क्लास किनको बोलते थे, पूंजीपतियों को बोलते थे, जिनकी फैक्ट्रीज वगैरह होती थी, ठीक है, इंडस्ट्रियलिस्ट को बोलते थे। और वहां पे जो काम करने वाले लोग थे वो कौन थे, वो थे वर्किंग क्लास, ठीक है। अब वर्किंग क्लास और कैपिटल क्लास के बीच में जो कंफ्लिक्ट होना शुरू हुआ, हालांकि वो कंफ्लिक्ट नहीं था, हालांकि एक दूसरे का काम था, लेकिन कार्ल मार्क्स ने उसको कंफ्लिक्ट नजरों में देखा। कैसे देखा? क्योंकि वहां के जो लेबर थी उनका जो स्ट्रगलिंग पीरियड था अपनी रिसोर्सेज या उनको पावर को पाने के लिए, ठीक है, वो जो कंपटीशन में थे, जो जिद्दोजहद थी, उस चीज को बोला गया, उस चीज को बयां करा गया कंफ्लिक्ट थ्योरी में। क्लियर है? तो वही इसका, ये इसका आंसर है, ये ऑप्शन जो थर्ड है ये इसका आंसर है। तो वही लिखा है ऑप्शन सी जो है competition, the competition struggle for resources and power. तो कंफ्लिक्ट थ्योरी क्या सजेस्ट करती है कि सोसाइटी जो है वो कैरेक्टराइज्ड बाय सोशल इनइक्वालिटी, मतलब अब कंफ्लिक्ट थ्योरी में क्या आता है कि सोसाइटी जो है उसमें सोशल इनइक्वालिटी है जिसमें पावर्स को लेके स्ट्रगल किया जा रहा है बिटवीन डिफरेंट ग्रुप्स। अब डिफरेंट ग्रुप्स कौन से थे, एक कैपिटलिस्ट और दूसरा वर्किंग क्लास। क्लियर है? ठीक है। It focus on how social institution and structure contribute to the maintenance of social inequality. अब इस पे ये फोकस किया गया कि किस तरह से सोशल इंस्टीट्यूशन एंड स्ट्रक्चर जो है वो कंट्रीब्यूट करते हैं कि सोशल इनइक्वालिटी को मेंटेन किया जा सके, ठीक है, sorry social inequality, social society में इक्वालिटी को मेंटेन किया जा सके। हालांकि इस चीज को छोड़ो, मेन चीज यही था कि ये जो कंफ्लिक्ट थ्योरी थी इसका मेन ये था कि सोसाइटी में जो इनइक्वालिटी है, जो पावर, पावर स्ट्रगल जो चल रहा है between capitalist and working class, उसके ऊपर ये कंफ्लिक्ट थ्योरी पूरी की पूरी बेस्ड थी। क्लियर है? हालांकि ये चीजें तो मैं ऐसा ऊपर ऊपर से ओवरव्यू आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, हालांकि मैंने ये सारी चीजें बहुत डीपली एक्सप्लेन करी हैं हमारे पेड कोर्स में। अगला जो क्वेश्चन है that is the concept of social stratification refers to. अब सोसाइटी के अंदर सोशल स्ट्रेटिफिकेशन कंसेप्ट बहुत खतरनाक है, ठीक है, बहुत एक अलग चैप्टर है भाई, एक अलग टॉपिक है आपके उसमें। अब क्या है social stratification? Social stratification, social का मतलब वर्ड जो है that is from word society and stratification का जो मतलब है that is what, that is stratification word is taken from word strata. Strata का क्या मतलब होता है? स्ट्राटा मींस लेयर, ठीक है। तो मतलब कि सोसाइटी में जो लेयर्स बनी है ना, लेयर्स मतलब हायरार्की जो बनी हुई है सोसाइटी में, जो लोग हैं वो जो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में डिवाइड है उनको बोला जाता है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, ठीक है। तो वही लिखा है कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन कंसेप्ट जो है वो किस चीज को रेफर किया जाता है। तो लिखा है the division of society into different social classes, ठीक है, ये पहला इसका ऑप्शन है। दूसरा प्रोसेस ऑफ कल्चरल डिफ्यूजन, अगला जो है formation of social norms and values. देखो दूसरा तो नहीं है, कल्चरल डिफ्यूजन का तो कोई मतलब नहीं है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में। डिफ्यूजन का मतलब होता है मिलना, कल्चर, कल्चर की मिलावट तो कोई लेन देन है ही नहीं। तीसरा वाला जो है वो formation of social norm, social norm की फॉर्मेशन तो आएगी नहीं इसमें। थर्ड लास्ट वाला जो है the interaction between religion and society, ये भी इसका आंसर नहीं है। इसका जो आंसर है that is the division of society into different social classes, मतलब सोसाइटी जो डिवाइडेड है on different on on the basis of different classes उसको बोला जाता है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, ठीक है। तो वही लिखा है कि social stratification refers to the division of society into different social class या ग्रुप, डिपेंड करते हैं किस पे, वेल्थ पे, ऑक्यूपेशन पे, सोशल स्टेटस पे। मतलब सोसाइटी में जो लोग हैं, ग्रुप ऑफ पीपल हैं जो डिवाइडेड हैं डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में on the basis of wealth, मतलब कितनी पावर, कितना पैसा है, ऑक्यूपेशंस के बेसिस पे कौन कौन से काम कर रहे हैं, या उनका क्या स्टेटस है, हायर स्टेटस है, लो स्टेटस है, इस बेसिस पे जो सोसाइटी डिवाइडेड है ना डिफरेंट लेयर्स में, उसको बोला जाता है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। क्लियर है? अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is an example of social institution, ठीक है, सोशल इंस्टीट्यूशन का एग्जाम्पल पूछा गया है। तो पहला इसका आंसर बेसिकली फैमिली है, ठीक है। अब फैमिली जो है वो क्यों है, सुनो इसका आंसर फैमिली क्यों है, क्योंकि सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था। सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है? सोशल इंस्टीट्यूशन बेसिकली वो इंस्टीट्यूशंस हैं जो आपको सिखाती है कि सोसाइटी में किस तरह से रहना है, ठीक है। तो इंसान की जो पहली जो लर्निंग प्रोसेस है that is family, so that's why family is a social institution, ठीक है। उसके बाद जितने भी सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में आप लोगों के ये स्कूल कॉलेज वगैरह आ जाते हैं, उसके बाद गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन के अंदर आपका ये जुडिशरी, लॉ, गवर्नमेंट, ये सब कुछ आ जाता है। हेल्थ इंस्टीट्यूशन के अंदर आपके ये जो हॉस्पिटल्स हैं ये सारा सिस्टम आ जाता है। इकोनॉमिक के अंदर आप लोगों का ये सारा आ, जो भी आ, क्या बोलते हैं इसको, कंजप्शन, प्रोडक्शंस वगैरह आ जाती हैं। ये सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं मैन, और इन सभी सोशल इंस्टीट्यूशन के अच्छे से काम करने से ही सोसाइटी में स्टेबिलिटी और सोशल ऑर्डर जो है वो बना रहता है। क्लियर है? ठीक है, तो इसका जो आंसर है दैट इज फैमिली। अब पीर ग्रुप किसको बोलते हैं? पीर ग्रुप्स होते हैं जैसे आप लोगों के जिसके बीच में आप बैठ के गप्पे मारते हो ना, जैसे आप लोगों का फ्रेंड सर्कल हो गया, आपके क्लीक्स हो गए, उनको बोलते हैं पीर ग्रुप्स। रिलीजियस बिलीफ्स जो हैं वो तो मतलब खैर रिलीजियस पे जो विश्वास वगैरह उसको बोलते हैं। इंडिविजुअल आइडेंटिटी मतलब इंसान की जो खुद की पहचान है। इसका जो आंसर है दैट इज फैमिली. क्लियर.
अगला जो क्वेश्चन है दैट इज नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि the process through which an individual learn and internalize cultural belief value and norms is called. मतलब कि एक ऐसा प्रोसेस जिसके थ्रू एक बंदा जो है, एक इंडिविजुअल जो है वो सीखता है। लर्न करना मतलब सीखना और इंटरनलाइज होता है अपने अंदर एक्वायर कर देना। इंटरनलाइज मतलब अपने अंदर डाल लेना, किस चीज को, कल्चरल बिलीफ्स को, वैल्यूज को, नॉर्म्स को, क्या बोलते हैं उसको। जैसे मैंने आपको फर्स्टली बताया था process, learning process that is socialization. अब लर्निंग प्रोसेस किसका, अपने कल्चर का, अपने बिलीफ्स का, वैल्यूज का, नॉर्म्स का, ठीक है, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं। तो ये उसी चीज को मैनिपुलेट करके आपको बताया गया। अगर कंसेप्ट क्लियर है तो आप इजीली टिक मारोगे, ठीक है। तो इसका क्या आंसर है, इसका आंसर है सोशलाइजेशन। क्या आंसर है, सोशलाइजेशन। अब सोशलाइजेशन ही एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक बच्चा क्या करता है, एक्वायर करता है knowledge, skill, value, attitude, behaviour, जो इंपॉर्टेंट है सोसाइटी में फंक्शन करने के लिए, ठीक है, क्लियर है। It involve learning and internalizing, मतलब सीखना और अपने अंदर डालना, क्लियर है भाई। बड़ा मजा आता है मुझे पढ़ाने में, पता है, और मुझे और ज्यादा मजा आता है जब आप कुछ सीखते हो। मुझे यहाँ वहां की बातें करना नहीं आती यार। हाँ इतना है कि एक्स्ट्रा हमेशा तभी बोलता हूँ जब मुझे पता है कि यार सामने वाले को समझ आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is an example of a primary group. बताइए इसमें जितने भी आ, आप लोगों को दिख रहा है, ठीक है, जितने भी आपको नीचे एग्जाम्पल्स दिए हैं, बताइए इसमें प्राइमरी ग्रुप जो है वो कौन सी है, मतलब एग्जाम्पल बताइए प्राइमरी ग्रुप की, जिसका जो आंसर है दैट इज फैमिली मेंबर्स, ठीक है। क्या आंसर है, फैमिली मेंबर्स। मतलब जब बच्चा पैदा होता है ना, सबसे पहले एक फैमिली ही है। Family is a primary unit, family is a smallest unit and जो फैमिली है that is a small unit of society. तो प्राइमरी फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। और एक चीज और बताऊं, फैमिली जो है that is a most important aspect आप लोग कह सकते हैं इन द सोशलाइजेशन, क्योंकि एक इंसान की जो सोशलाइजेशन है वो भी फैमिली से स्टार्ट होती है, ठीक है। तो वह लिखा है प्राइमरी ग्रुप जो है कोई क्या होते हैं, स्मॉल होते हैं, इंटीमेट मतलब बहुत करीबी रिश्ते होते हैं इनसे, and long lasting social group इसे बोलते हैं, ठीक है। और इनके बीच में क्या होता है, इमोशनल टाइज होते हैं, डीप पर्सनल रिलेशन होता है और एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग होती है इनके अंदर। और फैमिली जो है that is a primary group जिसमें जो एक इंसान की, जो एक इंडिविजुअल की सोशलाइजेशन की फाउंडेशन जो है वो रखता है। मतलब एक इंसान सीखता ही फैमिली से है यार, उसके बाद ही आप लोगों के ये को वर्कर्स हो गए, क्लासमेट्स हो गए, या ये जो एक्विडेंसेस वगैरह है ये आपको, आप लोगों को बाद में मिलते हैं। क्लियर। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए concept of social change refers to. Social change क्या मतलब है यार, सोशल चेंज सिंपल सी बात है, सोशल मतलब सोसाइटी, चेंज मतलब बदलाव। अब सोसाइटी में टाइम के साथ जो बदलाव आता है उसी को बोलते हैं सोशल चेंज, सिंपल। अब इसका कंसेप्ट क्या बताना है, जो सिंपल सी चीज है, सुनिए। अब यहाँ पे क्या लिखा है, पहला जो ऑप्शन है that is process of cultural assimilation, दूसरा जो ऑप्शन है that is spread of cultural trade from one society to another. Next है the transformation of social institution and structure over time, ठीक है, बेसिकली थर्ड ही इसका आंसर है, ठीक है। तो अब कैसे है सुनो, देखो पहला जो है ना प्रोसेस ऑफ एसिमिलेशन, एसिमिलेशन होता है कल्चरल एसिमिलेशन होता है, एसिमिलेशन होता है मिलना, ठीक है, एसिमिलेशन होता है मिलना, तो कल्चर का मिलना थोड़ी सोशल चेंज बोलते हैं। तो देखो सिंपल सी बात है यार, सोशल चेंज सोसाइटी में बदलाव, तो वो यहीं से पता लगता है। सोसाइटी का मेन जो फंडामेंटल, सोसाइटी में जो मेन चीजें हैं जिसके बेसिस पे सोसाइटी मेंटेन और काम करती है वो क्या है, सोशल इंस्टीट्यूशन ही तो है। अब जब सोशल इंस्टीट्यूशन में ट्रांसफॉर्मेशन होगा, चेंजेस होगा, तो उसी को तो बोलते हैं चेंजेस, सिंपल। तो यही इसका आंसर था, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं थी यहाँ पे, ठीक है। मैं आप लोगों को एक चीज बोलूँ यार, ज्यादा पढ़ने से पेपर पास नहीं होते, याद रखना। चीजों को जब आप एक चीज एक कंसेप्ट को जब आप चार तरह से देखते हो ना, तो क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, ठीक है। तो मैं एक ही चीज रिक्वेस्ट करूंगा कि अच्छे से जितना हो सकता है कंसेप्ट क्लियर करो, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, एग्जाम में अच्छे मार्क लाओगे, ठीक है। बाकी आज हम यहीं खत्म करते हैं। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज इसको लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैं चाहता हूं कि यूट्यूब पे जो मुझे फॉलो कर रहे हैं उन सभी लोगों को मेरी तरफ से हेल्प होती चले जाए। बाकी मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.